शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। खापरखेड़ा पुलिस थाना अंतर्गत खापरखेड़ा चिचोली शिवार के कोलार नदी में एक युवक की लाश मिलने से परिसर में हड़कंप मच गया। खबर मिलते ही खापरखेड़ा पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर आगे की जांच शुरू की है। मृतक का नाम प्रणय गोपाल राव जी वाजुरकर बताया जा रहा है।
प्राप्त जानकारी अनुसार प्रणय गोपाल राव जी वाजुरकर, उम्र 22 साल, वार्ड नंबर दो, खापरखेड़ा, ऐसा खुदकुशी करने वाले मृतक का नाम बताया जा रहा है। मृतक आज प्रातः काल सुबह चार बजे घर से निकल गया था। पश्चात घर से जाने के पहले शाम को अपने माँ बाप के साथ मिलकर उसने भोजन भी किया था। बताया जा रहा है कि मृतक मानसिक मनोरुग्ण भी था। मृतक खापरखेड़ा में अधिकांश युवा वर्ग से परिचित था। मृतक अपना बड़ा भाई और माँ बाप के साथ किराए के घर रहता था। घटना पश्चात किसी को न बताते हुए घर से प्रातः सुबह निकल गया। उसके परिजनों ने आज खापरखेड़ा पुलिस थाना जाकर गुमशुदा की जानकारी भी दी। इस आधार पर पुलिस ने मामले को गंभीरता से लिया। अचानक आज दोपहर के समय खापरखेड़ा पुलिस को किसी होमगार्ड द्वारा कोलार नदी पर लाश पड़ी है, ऐसी जानकारी मिली। तुरंत खापरखेड़ा थाना के पुलिस उपनिरीक्षक निमगड़े अपने स्टाफ के साथ घटनास्थल रवाना हुए। घटनास्थल पहुंचने के बाद लाश कोलार नदी के तट पर पानी में तैर रही थी। परिजन भी घटनास्थल पहुंचे। परिजनों ने पुलिस थाना जाकर रिपोर्ट दर्ज कराई। फिरियादी के शिकायत के आधार पर खापरखेड़ा पुलिस ने मर्ग दाखिल किया। वास्तविकता घटनास्थल पर परिजन शोक में आक्रोश करते हुए खुदकुशी की या फिर हत्या, इस पर सवाल उठा रहे थे, लेकिन घटनास्थल शव के शरीर पर कोई भी जख्म नहीं थी। पुलिस के प्राथमिक अंदाजा अनुसार आत्महत्या होने की पुष्टि हुई। बताया जा रहा है कि शव का पोस्टमार्टम होने के बाद ही डॉक्टर की जांच रिपोर्ट में ही सच का पता चलने की बात कही गई। उक्त घटना का खापरखेड़ा पुलिस ने पंचनामा कर शव मेयो अस्पताल पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजभिये की रिपोर्ट।